आज हम बनाने जारहे हैं, रॉस्टे टेम豆 चटनी, जितनी भी तरह की चटनी आपने आज तक खाई हैं यह उन सब से अलग होने वाली है, रॉस्टेड टेमटो का फ्लेवर ग्राइंड होके चटनी में आता है ग्रीन कोरियंडर इसके लिए सबसे पहले हम को इनको रोस्ट करने रखना है इसलो गैस पे हमको अपने टमेटो और गार्लिक बड को रोस्ट करना है यह जो ग्रिल देख रहे हैं आप हार घर में मिल जाती है अगर आपके पास नहीं हो यह इस टील वाय ग्रिल तो आप इसे डायरेक्ट फ्लेम पे भी रोस्ट कर सकते हैं मेरे पास थी तो मैंने कर लिए और यह मैंने इसलिए लगाया हुआ है इसको हर तरफ से घुमाते हुए हमको रोस्ट करना है इसकी ब्लैक हो जाएगी इसकी जिसे बाद में निकाल देंगे इस प्रोसस में तीन से चार मिनट लगेंगे आपको मीडियम फ्लेम पे और गार्लिक क्लोब बहुत जल्दी रोस्ट हो जाता है उसको हमने रोस्ट करके अलग निकाल लिया है सब तरफ से इसको कुमा के हमने रोस्ट कर लिया है अब इसे भी हमें प्लेट में निकाल लेते हैं प्लेष हमा तक ठंडा हो चुका है इसको हम फशे ही चील लेंगे पार को यह रोस्ट हो जाए तो यह बहुत इसली हो जाता है तो इसकी क्लोसम हाट से ही चील लेंगे थोड़ा इसको हम सकstiली करके चील लेंगे सारे कलोफ्स अमने अलग कर लिए हैं अब हमें एक मिनी ग्राइंडर जार ले रहे हैं अगर आपके पास यह नहीं है तो आप मिक्सी में भी कर सकते हैं लेकिन उसे हमें पल्स में चलाना पड़ेगा कि एक सेकेंड के लिए ओन किया फिर ओफ कर दिया क्योंकि हमें इसका पेस और गार्लिक क्लोफ्स अमने इसमें डाल दिये हैं अब इसको हम ग्राइंड कर लेंगे तो माटर हम बाद में डालेंगे क्योंकि टमाटर डालने के बाद यह अच्छा सा ग्राइंड नहीं होता है एक अनियन भी हम यूज कर रहे हैं आप यहां पर इससे भी बहुत अब हम इसमें अपने टमेटोस डालेंगे लेकिन उससे पहले उसकी जो इसकिन काली हो गई थी उसको अलग कर लेंगे थोड़ी बहुत बच जाती है तो कोई बात नहीं लेकिन बाकी हमने अलग कर दी है इन टमेटोस को हम थोड़ा सा कट कर लेंगे और जुनका हाड़ पा मैं अब इसको हम उसी ग्राइंडर में। की समय करेंकिपन इसका शोय के लिए इसको नहीं जानाना है इसको मोटा दरदरा ही रखना मेश मय तो गोर मिला अभशी तर्छा ने याल इसको भी हमने pad्किन कर लिए यह बहुत अच्छी बनती है आप एक बार इसको जरूर ट्राई करिए आपने जो भी आज तक चटनी खाई है उन सबसे अलग टेस्ट आता है इसका बहुत आसम लगता है यह सब हमने निकाल लिये हैं अभी इसमें हमें तीन चीजें डालनी है एक ब्लैक सॉल्ट वाइट सॉ हाफ टीस्पून ब्लैक सॉल्ट और इतना ही करीब भूने जीरे का पाउडर इसको भी कोड्स ही ग्राइंड करिए आप इसको भी इसमें मिला देंगे एक बार इसको मिक्स कर देंगे अभी हमें इसमें डालना है थोड़ा सा एक चमच ओल मैं यहां ओलिव यूज कर रही ट्रडीशनली इसमें वही डाला जाता है चटनी हमारी तैयार है किसी भी चीज के साथ में आप इसे सर्व कर सकते हैं नहीं तो साइड डिश तो बना ही सकते हैं बहुत टेस्टी बनती है यह इफ लाइक माई टुडेज ऐसी भी प्लीज लाइक और सब्सक्राइब माई चै